नमस्कार साथियों, आप सभी का direction Vision के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म में स्वागत है। आज हम लोग limit fit tolerance का अगला वाला भाग यानी MCQ Part-3 डिस्कस करेंगे। जस्ट इसके पिछले वाले में भाग वन यानी पार्ट टू, वन पार्ट टू में हम लोग ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन MCQ यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप हम लोग सॉल्यूशन किया गया था। और आज जो है फोर्टी के बाद यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी यानी फोर्टी क्वेश्चन तक ऑलरेडी हमने पार्ट टू में डिस्कस किया था, पार्ट टू में डिस्कस किया था। पार्ट थ्री में फोर्टी वन से स्टार्ट किया जाएगा। और फोर्टी वन का जो क्वेश्चन है लिमिट फिट तथा टॉलरेंस से उत्पादन में होती है। ऑप्शन ए जो है समस्या बढ़ती है, कोई असर नहीं पड़ता है, उत्पादन अधिक होता है, उपयुक्त सभी। तो देखिए limit fit tolerance से उत्पादन में जो होती है अधिक उत्पादन होता है, इसलिए आंसर जो हम लोग इसका बोलेंगे ये आंसर आपका सी सही हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि निम्न में से कौन सा फिट ड्राइविंग यानी कि बल आसंग ड्राइविंग फिट का उदाहरण है। तो इसमें से कौन सा फिट, जैसे गियर है, पुली है, सेप्ट है और बियरिंग है, ये सभी। तो देखिए ड्राइविंग फिट इसमें से जो भी है सभी एग्जाम्पल आपका है, तो आंसर जो है वो आपका डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का। एक ड्राइंग में दर्शाई गई डायमेंशन 35 प्लस माइनस 0.03 mm है, इसकी टॉलरेंस निम्न में क्या हो सकती है। देखिए टॉलरेंस बराबर होता है upper limit size minus lower limit size. तो अपर लिमिट साइज जो आपको काम करना होगा वो आपका 35 में 0.03 ऐड कर दीजिएगा और लोअर लिमिट में 35 में 0.03 घटा देंगे। दोनों की जो वैल्यू आपस में घटाएंगे, मतलब पहला हम लोग 35 जैसे हमने जोड़ दिया 35.03 अपर लिमिट साइज आ गया, अपर लिमिट साइज, और दूसरा में हम लोग घटा देंगे जो आएगा, दोनों में से फिर डिवाइड करने के बाद जो वैल्यू आता है उसको हम लोग टॉलरेंस बोला जाता है। हालांकि इस पे क्वेश्चन हम लोग पार्ट वन और पार्ट टू में डिस्कस कर चुके हैं, बट ये क्वेश्चन किसी और एग्जाम में पूछा गया है इसलिए यहाँ पर रखा गया है। तो टॉलरेंस बराबर होता है upper limit size minus lower limit size. तो अपर लिमिट साइज बराबर basic size plus upper limit और लोअर लिमिट से size equal to basic size minus lower limit जो भी होगा। तो इसका लिमिट आपका दोनों है, नहीं बाईलैटरल टॉलरेंस है। तो ओवरऑल आप एक में पॉइंट जीरो थ्री ऐड करेंगे, दूसरे में पॉइंट जीरो थ्री घटा देंगे और उसके बाद हम लोग आंसर जो इसका होगा फोर्टी थ्री का, आ, वो फोर्टी थ्री का आंसर जो है वो डी सही हो जाएगा। ओके, फोर्टी थ्री का आंसर आपका डी सही हो जाएगा, इसलिए आंसर को डी कर लेंगे। आगे आगे बढ़ते हैं फोर्टी फोर का। किसी बियरिंग में घूमता हुआ सेप्ट उदाहरण है स्लाइडिंग फिट का, रनिंग फिट का, पुश फिट का, ड्राइविंग फिट का। यदि हम फोर्टी फोर की बात करें तो किसी बियरिंग में घूमता हुआ जो सेप्ट होता है वो आपका रनिंग फिट की एग्जाम्पल होता है। Running fit that is the bearing कोई सेप्ट में घूम रहा है उसका रनिंग फिट होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, निम्न में से किस साइज को किसी कंपोनेंट की मापी गई डायमेंशन होता है? निम्न में किस साइज को आ, किसी कंपोनेंट की नापी गई डायमेंशन होता है? 45 देखा जाए तो यदि कोई कंपोनेंट बन रहा है उसके बाद जो आप मापते हैं कंपोनेंट की मापी गई साइज जो होता है वो आपका वास्तविक साइज होता है। जैसे कोई पार्ट बनाया जाता है और बनाने के बाद यदि आप मेजर करेंगे तो वो जो साइज कहलाता है वो आपका वास्तविक साइज कहलाता है। डी आंसर सही होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से किस जगह पर बाईलैटरल टॉलरेंस फिक्स की जाती है? बेसिक साइज के ऊपर, देखिए ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, बेसिक साइज के ऊपर की ओर, बेसिक साइज के नीचे की ओर, बेसिक साइज के किसी एक ओर और बेसिक साइज के दोनों ऊपर और नीचे। तो जब यहाँ बाईलैटरल टॉलरेंस यहाँ दिया गया है, देखिए बाईलैटरल टॉलरेंस यहाँ दिया गया है तो जाहिर सी बात है यह बेसिक साइज के ऊपर और नीचे दोनों होगा, इसलिए आंसर डी सही होगा। आगे क्वेश्चन है 47 का, निम्न में ड्राइविंग फिट का उचित उदाहरण है। सेप्ट पर बॉल बियरिंग, रेल के पहिए पर टायर, सिलेंडर में स्लीव फिट और बैलगाड़ी के लकड़ी के पहिए पर रीम का चढ़ाना। मतलब ये आपका कौन से फिट कह रहा है कि ड्राइविंग फिट का उचित उदाहरण है। तो सेप्ट पर बॉल बियरिंग जो फिट होता है वो ड्राइविंग फिट का उचित उदाहरण है, मतलब आंसर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 48 का, सबसे कम फिटिंग होती है क्लियरेंस फिट में, बाधा फिट में, ट्रांजिशन फिट में उपयुक्त। सबसे जो कम फिट होती है वो आपका इंटरफेरेंस फिट में होता है, मतलब अब इसमें आपको यदि फिट कराना है तो बहुत ज़्यादा पुश करने की आवश्यकता होती है, बहुत ज़्यादा पीटने की आवश्यकता होती है, क्योंकि इसमें कम फिटिंग होती है, ठीक है ना। आगे हम बात करते हैं, यदि किसी कंपोनेंट का साइज 35 प्लस माइनस 0.20 है, इसके संबंध में सही कथन है। देखिए कह रहा है उसका अपर डेरिवेशन प्लस 0.2 mm है, लोअर डेरिवेशन आपका 0.0 mm है, फंडामेंटल डेरिवेशन 0.0 mm है, उपयुक्त सभी। 49 का जो है कह रहा है कि देखिए अपर डेरिवेशन का मतलब क्या होता है, अपर डेरिवेशन का मतलब होता है मैक्सिमम साइज बेसिक साइज का अंतर जो होता है अपर डेरिवेशन कहलाता है। और इस प्रकार से जो है उच्च विचलन जो होगा वो आपका <clears throat> पॉइंट टू जीरो यहाँ प्रदर्शित किया गया है। कंपोनेंट की साइज जो बेसिक साइज आपका 35 है तो अपर डेरिवेशन आपका पॉइंट जीरो, पॉइंट दो टू जीरो दिया है, लोअर डेरिवेशन रहता तो आपका घट जाता। तो आंसर इसका जो होगा 49 का ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं 50 का, लिमिट और फ्लिट, लिमिट फिट के सिस्टम का उपयोग करके प्राप्त की गई असेंबली में खराब हुए पार्ट को किस प्रकार बदला जा सकता है। करा लिमिट और फिट के सिस्टम का प्रयोग करके प्राप्त की गई असेंबली में खराब हुए पार्ट्स को निम्न सॉरी पार्ट्स को किस प्रकार बदला जा सकता है? बदला नहीं जा सकता है, को स्क्रैप करके फेंकना पड़ता है, असेंबली का आ, बिना रिजेक्ट किए आसानी से बदला जा सकता है, नई टॉलरेंस के साथ बनाना पड़ता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का असेंबली का बिना रिजेक्ट किए आसानी से बदला जा सकता है। लिमिट फिट के सिस्टम का उपयोग करके असेंबली में खराब हुए पार्ट्स को असेंबली का बिना रिजेक्ट किए आसानी से बदला जा सकता है। मीन्स आप उस मशीन का आ, मशीन के जो पार्ट खराब हो गए हैं उसको आसानी से आप बदल सकते हैं, यही है। तो आंसर जो है सी सही होगा। Question number forty one fifty one का है बेसिक होल और बेसिक शाफ्ट, बेसिक होल और बेसिक शाफ्ट पर अपर और लोअर विचलन कितना होता है? बेसिक होल और बेसिक शाफ्ट पर अपर लोअर विचलन कितना होता है, ठीक है ना। देखिए बेसिक होल बेसिस सिस्टम और शाफ्ट बेसिस सिस्टम आप समझेंगे तो हम कहेंगे कि होल बेसिस सिस्टम और शाफ्ट बेसिस सिस्टम का कह रहा है लोअर विचलन अपर विचलन, यानी कह रहा है होल बे, बेसिक होल और बेसिक शाफ्ट। तो बेसिक होल का जो है, बेसिक होल का और बेसिक शाफ्ट का अपर और लोअर विचलन दोनों का जीरो जीरो होता है, इसीलिए उसको हम बोलते हैं होल बेसिस सिस्टम और शाफ्ट बेसिस सिस्टम। जैसे हम एग्जाम्पल के रूप में आपको बता दें कि जैसे मान लीजिए बेसिक साइज है और ये हमारा होल के लिए है और ये हमारा शाफ्ट के लिए है, ठीक है ना। तो ये आपका अपर डेरिवेशन है, यदि ये अपर डेरिवेशन यहाँ चला है, ठीक है ना, और ये हमारा शाफ्ट है, यदि ये इसका लोअर डेरिवेशन यहाँ चला है, ठीक है ना, ये जीरो पर, तो आपका ये एक प्रकार का, यदि ये ये आपका यहाँ चला आया तो इसको हम होल बेसिस सिस्टम कहते हैं, यदि ए वाला साइज यदि ए वाला हो जाए तो इसको हम शाफ्ट बेसिस सिस्टम कहते हैं। तो इस प्रकार से आंसर जो होगा फोर्टी फिफ्टी वन का वो डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 52 का, किसी वस्तु के लिए बीमाएं जो है 50 प्लस माइनस 0.05 क्या दर्शाता है, ठीक है ना। कह रहा है कि एक पार्श्व टॉलरेंस, द्विपार्श्विक टॉलरेंस मतलब unilateral tolerance, bilateral tolerance, limit सीमाएं, ये सभी प्रकार की ना। तो ये आपका होता है द्विपार्श्विक मतलब बाईलेटरल टॉलरेंस प्रदर्शित करता है। ये आपका क्या प्रदर्शित करता है, बाईलेटरल टॉलरेंस। 52 का आंसर जो बी सही होगा। किसी 53 का किसी पार्ट्स के बेसिक साइज पर स्वीकृति कम से कम जिस सीमा के साइज को बनाया जाता है उसे medium limit, low limit, high limit, इसमें से कोई नहीं, क्या कहते हैं ना, तो लो लिमिट कहते हैं। किसी पार्ट्स के बेसिक साइज पर स्वीकृति कम से कम मतलब सबसे कम से कम कितना बना सकते हैं वही हमारा लो लिमिट कहलाता है, इसलिए इसका आंसर बी सही करेंगे। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 54 की तरफ। तो टॉलरेंस प्रकार की होती है। देखिए टॉलरेंस दो प्रकार में होता है, टॉलरेंस दो प्रकार में होता है, एक यूनिलैटरल टॉलरेंस और एक बाईलेटरल टॉलरेंस, इसलिए आंसर इसका हम लोग ए ही करेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, किस पद्धति में टॉलरेंस बेसिक साइज के दोनों ओर दी जाती है? तो बेसिक साइज के दोनों ओर जब टॉलरेंस दी जाती है उसको हम बाईलेटरल टॉलरेंस कहते हैं। आंसर कितना होगा, बी आंसर सही होगा। ओके, आगे यदि हम बात करें 56 का, यूनिलैटरल टॉलरेंस क्या होता है? तो एक तरफ छूट देना, दोनों तरफ छूट, कोई छूट नहीं। यूनिलैटरल टॉलरेंस में आपका जो छूट प्रदान की जाती है, जो लिमिट दी जाती है, वो एक तरफ दी जाती है, इसलिए आंसर ए सही होगा। ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में आए गए हैं, इसलिए यहाँ पर दिया गया है। आगे बात करेंगे होल सबसे बड़े माप और सेप्ट के सबसे छोटे माप, यानी होल की सबसे बड़ी साइज और सेप्ट की सबसे छोटी माप। यदि हम ऐसे बोलें, जैसे हमने कहा ये बेसिक साइज है और ये आपका होल है ना, ये आपका क्या होल है, और यहाँ पर जैसे यहाँ सेप्ट की दो लिमिट यहाँ दिखा दिया गया है ना, तो कह रहा है कि होल की सबसे बड़ी माप, मतलब ये होल की सबसे बड़ी माप और सेप्ट की सबसे छोटी माप जो ए, ए के अंतर को क्या कहते हैं? कह रहे हैं मैक्सिमम अलाउंसेस कहते हैं, यानी कि अधिकतम अलाउंसेस कहते हैं। ए अधिकतम अलाउंसेस होगा तो ए वाला जो होगा उसको मिनिमम अलाउंसेस कहते हैं। यदि अलाउंसेस पॉजिटिव है तो उसको क्लियरेंस और अधिक अलाउंसेस निगेटिव है तो इंटरफेरेंस कहते हैं। आगे बात करते हैं क्लियरेंस फिट कैसे रखा जाता है। क्लियरेंस फिट कैसे रखा जाता है? तो धनात्मक रखते हैं। क्लियरेंस फिट में कैसा रखा जाता है? पॉजिटिव। यदि इंटरफेरेंस में कैसा रखा जाता है? निगेटिव। ओके, तो आंसर जो 58 का होगा ऑप्शन ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, मूलभूत छिद्र तथा मूलभूत सेप्ट के उच्च तथा निम्न विचलन क्या होता है? मतलब बेसिक जो होल हैं और बेसिक सेप्ट के उच्च और निम्न विचलन क्या कहलाता है? उच्च और निम्न विचलन क्या कहलाता है? ठीक है ना। तो यही सिंपल सा फिर से हम बोलेंगे कि बेसिक होल और बेसिक सेप्ट के, बेसिक होल और बेसिक सेप्ट के उच्च और निम्न जो विचलन होते हैं वो जीरो जीरो होते हैं, इसलिए आंसर हम लोग इसका जीरो जीरो बोलेंगे। वही सेम क्वेश्चन दूसरे तरीके से दूसरे एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटी है वो विचलन होता है शून्य, ऋणात्मक, धनात्मक, केवल धनात्मक, सॉरी केवल ऋणात्मक, धनात्मक, ऋणात्मक तथा धनात्मक दोनों। तो देखिए विचलन का मतलब होता है डेरिवेशन, डेरिवेशन जीरो भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव हो सकता है, इसलिए आंसर जो होगा आपका सिक्सटी सही होगा। तो ये limit fit tolerance का जो हम लोग यूनिट स्टार्ट किए थे एमसीक्यू टाइप में, वो तीन भागों में बीस बीस क्वेश्चन का पार्ट हमने आपके सामने ऐसे क्वेश्चन को सॉल्यूशन कराया जो मैक्सिमम एग्जाम में पुटअप हुए हैं, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, चाहे iti के एग्जाम में आए हो, जो ncvt में पूछा जाता है, आप iti कर रहे होंगे यदि फीटर से या अदर कोई मैकेनिकल के ब्रांच से, तो आपके लिए ये क्वेश्चन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ये क्वेश्चन जेई वगैरह आदि में पूछा जा सकता है, एनटीपीसी, भेल्स वगैरह आदि ये सब एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये क्वेश्चन कॉन्सेप्ट बेस्ड हैं और साथ में यदि कभी वाइवा आप देने जाते हैं मेट्रोलॉजी बेस में limit fit tolerance बड़ा ही इंपॉर्टेंट होता है। और एक कॉन्सेप्ट बेस आपका ऑप्शनल क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे गए वही हम सोल्यूशन कराया गया था। यदि इस सोल्यूशन में कोई परेशानी आ रहा है तो आपको कहीं जाना नहीं है, आप one liner concept limit fit tolerance का देखिए, वन लाइनर कॉन्सेप्ट आपकी पूरी रिवीजन करा देगा और उसके बाद आप जब भी ऑप्शनल क्वेश्चन तीनों भाग सॉल्यूशन करेंगे तो आराम से आपको समझ में आने लगेगा।
तो ये तो था हम लोग का तीसरा भाग और ये लास्ट भाग लिमिट फिट टॉलरेंस का। आगे वाला हम लोग दूसरा चैप्टर गेज से रिलेटेड हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सॉल्यूशन करेंगे। बाकी आपके मन में किसी प्रकार का कुछ भी डाउट वगैरह आदि हैं तो आप डायरेक्शन विजन में जाएंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो डायरेक्शन विजन यूट्यूब प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब कर लेंगे। आज के लिए बस इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।